नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आकाश और मैं आप सभी का अपने YouTube channel ATOZSTUDYZ में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और आज की वीडियो में मैं आपको पढ़ाऊंगा Class 6 Math में Chapter नंबर 10 Mensuration की एक्सरसाइज 10.1 का क्वेश्चन नंबर 6, क्वेश्चन नंबर 7, क्वेश्चन नंबर 8 और क्वेश्चन नंबर 9। तो चलिए समय बर्बाद नहीं करते हैं, सीधे हम लोग इन क्वेश्चंस को लगाना शुरू करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 6 ये कह रहा है find the perimeter of each of the following shapes, और नीचे मेरे ए बी सी करके पॉइंट्स दिए हुए हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 6 ये कह रहा है कि नीचे जो मेरे शेप्स दिए हैं आपको उन सबके पेरीमीटर निकालने होंगे। तो ए में मेरा लिखा है a triangle of side 3 centimetre, 4 centimetre and 5 centimetre. तो 6 का ए क्या कह रहा है कि भाई एक मेरा क्या है ट्रायंगल है, त्रिभुज ऐसा, ठीक है। इसके तीनों साइड की मेजरमेंट क्या है, एक की है 3 सेंटीमीटर, एक की है 4 और एक की है 5 सेंटीमीटर। ये मेरा क्वेश्चन कह रहा है और मुझे इसका क्या निकालना है, पेरीमीटर निकालना है। तो दोस्तों देखिए पेरीमीटर ऑफ ट्रायंगल निकालना बहुत आसान होता है, आपको कुछ नहीं करना है, जितने भी इस मेरी साइड्स दे रखी हैं उन सबका सम करना है, ठीक है ना, ऑल साइड का आपका सम कर देना है। तो चलो भाई कर लेते हैं। तो perimeter, perimeter of a triangle, perimeter of a triangle equals to क्या क्या है, 3 प्लस 5 प्लस 4। तो वही जोड़ लीजिए, 3 में 5 जोड़ो होता है 8, 8 में 4 जोड़ो होता है 12 सेंटीमीटर, और ये हो गया मेरा ए वाले का आंसर, ठीक है। नेक्स्ट है मेरा बी वाला, क्या कह रहा है, an equilateral triangle of side 9 centimetre, यानी कि एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है 9 सेंटीमीटर की जिसकी साइड्स हैं। देखो जी पहले तो ये समझ लो इक्विलेटरल ट्रायंगल हम लोग कहते किसको हैं। तो इक्विलेटरल ट्रायंगल ऐसे ट्रायंगल यानी ऐसे त्रिभुज को कहा जाता है जिसकी तीनों साइड आपस में बराबर हों। मतलब अगर ये 9 है तो ये भी 9 होगी और ये भी 9 होगी। ये है मेरा इक्विलेटरल ट्रायंगल और इसी की मुझे क्या निकालनी है, पेरीमीटर निकालना है। तो इसमें भी same method, sum of all sides, चलो कर देते हैं। Perimeter of equilateral of an equilateral triangle, equilateral triangle, ठीक है। तो चलो भाई सॉल्व कर लेते हैं। तो equals to 9 plus 9 plus 9, तो 9 9 18 और 9 जोड़ हो जाता है 27 यानी 27 सेंटीमीटर। ये हो गया मेरा 6 के बी का आंसर। चलो जी अब 6 का सी कर लेते हैं।
तो सिक्स का सी कह रहा है an isosceles triangle with equal sides eight centimetre each and third side six centimetre. क्या कह रहा है, एक आइसोस्केल ट्रायंगल है जिसके जो इक्वल साइड्स हैं वो आठ सेंटीमीटर के हैं और जो तीसरी साइड है वो छह सेंटीमीटर की है। तो पहले तो ये सीख लेते हैं कि आइसोस्केल ट्रायंगल हम लोग कहते हैं किन ट्रायंगल्स को हैं। तो देखिए आइसोस्केल ट्रायंगल ये मेरे वो ट्रायंगल्स होते हैं जिनकी दो साइड्स, कोई भी दो साइड बराबर होती हैं और तीसरी साइड डिफरेंट होती है। मतलब यह है कि इनमें से कोई दो मेरी बराबर होंगी और क्वेश्चन में भी दे रखा है कि भाई इसकी इक्वल साइड्स कितने की हैं, एट एट सेंटीमीटर की हैं, मतलब आठ सेंटीमीटर ये, आठ सेंटीमीटर ये और थर्ड साइड दी है सिक्स सेंटीमीटर की। ठीक है, ऐसे दिया हुआ है। तो चलो इसका भी भाई पेरीमीटर निकाल लेते हैं। तो तरीका मेरा वही है, perimeter of isosceles triangle, isosceles triangle, triangle equals to eight plus eight plus six. तो आठ और आठ होता है मेरा सोलह, और सोलह में आप छः जोड़ दीजिए तो हो जाएगा बाईस, यानी ट्वेंटी टू सेंटीमीटर। ये हो गया मेरा क्वेश्चन नंबर सिक्स। चलो जी अब क्वेश्चन नंबर सेवन लगा लेते हैं। तो पहले तो शॉर्ट में लिख लेता हूं मैं, find dot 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 fifteen centimetre, fifteen centimetre. देखो जी क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर सेवन ये कह रहा है find the perimeter of a triangle which sides, sorry with sides measuring ten centimetre, fourteen centimetre, fifteen centimetre. क्या कह रहा है, एक भाई मेरा त्रिभुज है, एक मेरा ट्रायंगल है जिसके साइड्स है मेरे दस सेंटीमीटर, चौदह सेंटीमीटर और पंद्रह सेंटीमीटर। आपको उसका पेरीमीटर निकालना है। तो भाई जैसे मैंने क्वेश्चन सिक्स का ए सॉल्व किया है वैसे ही मैं इसको भी सॉल्व करूंगा। तीनों साइड्स को मैं क्या कर दूंगा, ऐड कर दूंगा और मेरा पेरीमीटर निकल आएगा। तो चलो भाई कर लेते हैं solution. Perimeter, perimeter of triangle, of triangle equals to क्या है मेरी मेजरमेंट, दस प्लस चौदह प्लस पंद्रह। ठीक है, तो चलो भाई इसको हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। तो दस में चौदह जोड़ लीजिए आप, तो दस दस बीस और चार चौबीस, चौबीस में पाँच जोड़ दो हो जाएगा उनतीस और दस जोड़ दो हो जाएगा उनतालीस, यानी thirty nine, thirty nine centimetre. ये हो गया क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर। देखो कितना छोटा था, एक लाइन में हो गया क्वेश्चन सेवन।
चलो जी, नेक्स्ट है मेरा क्वेश्चन नंबर एट। क्या कह रहा है, find the perimeter of a regular hexagon with each side measuring eight metres. बहुत आसान है, पहले शॉर्ट में लिख देते हैं, find dot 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 eight metre. देखो जी, कह रहा है एक हेक्सागन है, ठीक है, उसका आपको पेरीमीटर निकालना है और इसके साइड्स कितने हैं, आठ आठ सेंटीमीटर के हैं। तो देखो जी, हेक्सागन मेरा कैसा होता है, कुछ इस प्रकार का दिखता है, ऐसे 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 और ऐसे, एक दो तीन चार पाँच छः, इसमें छः साइड्स होती हैं। और कह रहा है कि एक साइड मेरी आठ की है। और एक और चीज़, हेक्सागन की सारी साइड्स आपस में बराबर होती हैं, ठीक है ना। रेगुलर हेक्सागन की सारी साइड आपस में बराबर होती है, मतलब ये आठ तो ये आठ, ये आठ, ये आठ, ये आठ और ये आठ, ठीक है। ये होगा मेरा रेगुलर हेक्सागन। तो मुझे इसका पेरीमीटर निकालना है। भाई पेरीमीटर कैसे निकालूंगा, पेरीमीटर कैसे निकालूंगा, सबको जोड़ के ही तो निकालूंगा ही नहीं निकालूंगा। चलो भाई निकाल लिया जाए। पेरीमीटर, पेरीमीटर ऑफ हेक्सागन। देखो इसको आ, पता है निकालने का एक और तरीका होता है, अगर आप जोड़ना नहीं चाहते हो तो गिन लो कितने साइड्स हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, छः साइड हैं और एक का मेजरमेंट क्या है, आठ है। तो आप अगर सिक्स इंटू एट कर दोगे ना तो भी मेरा क्या आएगा, आंसर आ जाएगा। सिक्स इंटू साइड यानी छः गुणा आठ कर दोगे तो भी मेरा आंसर आ जाएगा। आपकी इच्छा है, आप चाहो तो मल्टीप्लाई करके निकाल लो या जोड़ के निकाल लो, आंसर उतना ही आना है, ठीक। लेकिन चलो हम लोग जोड़ के निकाल लेते हैं क्योंकि इसको ज़्यादा कॉम्प्लिकेट नहीं करते हैं, ईजी सा रखते हैं। तो eight plus eight plus eight plus eight plus eight, एक दो तीन चार, आप सही है, ठीक है। तो भाई जोड़ लो, तो आठ आठ सोलह और सोलह, रुक जाओ, एक दो तीन चार पाँच, ये तो हो गया चालीस, ये हो गया अड़तालीस, यानी फोर्टी एट, फोर्टी एट, अच्छा मीटर है, सॉरी फोर्टी एट मीटर, ये हो गया इसका आंसर, ठीक है। ये सी काटा है, इसको आप ऐसे भी कर सकते थे सिक्स इंटू साइड, क्योंकि ये मेरा तरीका, ये मेरा फॉर्मूला होता है रेगुलर हेक्सागन का पेरीमीटर निकालने का, तो सिक्स इंटू एट कर लेते, आंसर मेरा क्या आता, फोर्टी एट मीटर आ जाता है, ठीक है। जो मेथड अच्छा लगता है, ये वाला अच्छा लगता है इससे कर लो, ये वाला अच्छा लगता है तो इससे कर लो, आपकी इच्छा, ठीक। चलो जी, तो ये हो गया मेरा क्वेश्चन नंबर एट। अब हम लोग लगा लेते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन। तो पहले शॉर्ट में लिख लेता हूं मैं, find F I N D find dot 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 dot, और ये है मेरा ट्वेंटी मीटर्स। क्या कह रहा है क्वेश्चन, ये कह रहा है find the, sorry find the side of a square whose perimeter is twenty metres. देखो जी, आप जरा ध्यान से समझो क्या कह रहा है इस क्वेश्चन के अंदर, आपको अब साइड निकालना है। मतलब नॉर्मली क्या होता था, क्वेश्चन के अंदर साइड दिए होते थे और कहता था कि भाई आपको इसका पेरीमीटर निकालना होगा, लेकिन इस क्वेश्चन में इसका उल्टा है। इस क्वेश्चन के अंदर आपको पेरीमीटर दिया हुआ है और साइड निकालना है। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे अभी बताता हूं आपको मैं। तो भाई चलो लिख लेते हैं, पहले तो पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर का फॉर्मूला उतार लो, सॉल्यूशन।
Perimeter of square equals to perimeter of square का फॉर्मूला क्या होता है, four into side, four into side, ठीक है। इस क्वेश्चन के अंदर साइड निकालना है और मेरा पेरीमीटर दिया हुआ है, तो चलो उतार लो। तो पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर की वैल्यू क्या दी हुई है, ट्वेंटी, ट्वेंटी मीटर, ठीक है, और फोर इंटू साइड, ये तो मेरा फॉर्मूला है। मुझे साइड निकालना है। एक काम करो, नंबर को नंबर की तरफ भेज दो, यहाँ से मीटर हटा दो, नहीं तो कंफ्यूजन हो जाएगी। नंबर को नंबर की तरफ भेज दो, मतलब ये जो चार है इसको आप इस तरफ यानी कि बीस की तरफ भेज दीजिए। तो यहाँ पे मल्टीप्लाई में है, यहाँ जाके किस में हो जाएगा, डिवाइड में हो जाएगा। तो ट्वेंटी अपॉन का फोर इक्वल्स टू साइड, तो अब फोर वन जा और फोर फाइव जा ट्वेंटी होता है कि नहीं होता है। तो यहाँ से मैंने निकाल लिया साइड इक्वल, कितना आंसर आया है, पाँच मीटर। ये लो जी, इसका भी आंसर आ गया। साइड मेरे कितने, पाँच मीटर के बराबर है। बहुत आसान है, कुछ डिफिकल्टी नहीं है। पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर फॉर्मूला उतारना है आपको, पेरीमीटर ऑलरेडी दे रखा है क्वेश्चन के अंदर हमारा ट्वेंटी मीटर्स, तो बस मैंने वही लिख लिया। अब क्या किया कि भैया फॉर्मूले में मुझे इसको सॉल्व करना है, साइड निकालना है, तो जो क्योंकि मुझे साइड निकालना था, मुझे साइड नहीं दिया हुआ था, तो इसको मैंने यहीं रोक लिया और नंबर को नंबर के पास भेज दिया। देखो जब भी ऐसे क्वेश्चन सॉल्व करो ना, नंबर को नंबर के पास और एबीसीडी को एबीसीडी के पास भेजा करो। तो नंबर को मैंने नंबर के पास भेज दिया, यहाँ पे मल्टीप्लाई में था, यहाँ के डिवाइड में हो गया, और ये मेरा फोर वन जा और ये फाइव बार में कट गया। तो मेरी साइड बराबर क्या आ गई, साइड बराबर भैया पाँच मीटर आ गई मेरी, ठीक है ना। चलो जी, तो ये हो गया मेरा क्वेश्चन नंबर नाइन, ठीक है। आज की वीडियो के लिए इतना ही। I hope आपको ये चारों क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। जाने से पहले दोस्तों मेरी आप लोग से छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग को ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ आप लोग इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ये मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अब हम लोग मिलेंगे हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।